उम्शंति, साकार मुडली में एक कहवत आती है, आप मुए मर गई दुनिया कहियों के अंदर प्रस्ट नोड़ता, इसका भाव क्या है? वास्तों में जैसे कोई आत्मा सरीर से निकल जाती है तो उसके लिए तो पुराना परिवार, मित्र संबंदी, शरीर, पुराने सभाव संसकार, सब कुछ वहीं रखे रह जाते हैं आत्मा कुछ संसकार भले लेके जाती है, लेकिन बहुत कुछ बाते वहीं छोड़ जाती है पुराने इस्मिर्तियां भी लगबग छोड़ जाती है, कुछ पर्षेंट भले साथ जाती है, वो भी अगले जनम में दीरे-दीरे भूलते जाते है तो उसके लिए सारे मित्र संबंदियादी सब खतम होके, उसके लिए दुनिया ही खतम हो चुकी होती है नया जनम लेके उस परिवार वालों को दीरे-दीरे पहचानता है और उस माहौल में ढलता है ये एक एक्जाम्पल है, बाबा कहते तुम्हें जीते जी इस दुनिया से मरना है यानि अपने पुराने सवहा संसकार, जो दे अभिमान के कारण, अउगुण में बदल गये थे वो अउगुणों को भूलो, आप इश्वर के बने हो, ये आपका अलावकिक जीवन है तो इश्वर के संसकार, जी अभिमान के कारण, किसी के अंदर काम, क्रोध, लो, महेंकार, कोई भी प्रकार का संसकार, युक्त ब्यभार देखते हो तो आपके पुराने वाले संसकार न जग जाए seat for dead जैसे के साथ ऐसा करने के वृत्ति न जग जाए क्योंकि आप तो इश्वर के बन चुके हो तो आपको तो उनका नाम रोशन करना है गरम लोहे को थंडा लोहा काटता है थंडे लोहे से काटा जाता है तो हम भी आश्वरी संसकारों से संपन लोगों के ब्यवहार को दैवी संसकार इस्वरी संसकार से संपन ब्यवहार करके बदल सकते हैं आश्वर को मारना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन उसके आश्वरी संसकारों को मिटा देना ये कला हमें बाबा सिखाते हैं और इसे हमें पालन करना है, इसी बात की प्रेना देती है, ये कहवत आप मुए मर गए दुनिया, पहले की सभी बातों को भूलो, और जिनके आप बने हो, और जिस कर्तबे के लिए बने हो, और जिस उसे फाइदा क्या है, इन बातों के स्मिर् तो पुरानी आदते सब छूटते जाएगी, अंधिरे को भगाने के लिए क्या करते हैं, बस एक स्विच जलाते हैं, प्रकास लाते हैं, अंधिरा भाग जाता है, तो क्या करना है उस पर ध्यान दो, तो अउगुन अपने आप फटते जाएगे, बहुत अच्छी इसकी मीनिं है, और इसलिए बाबा इसकी बारे में बार-बार चल चागे, ओम शंती